भारत के मिसाइल मेंड कहे जाने वाले सर अब्दुलकलामाजाद जो एक ऐसी सक्सियत थे जिने भारत में ही नहीं बलकि पूरे विश्व में यंग जनरेशन द्वारा फोलो किया जाता है और इनके द्वारा दिये गए मूलमंत्र से नजाने कितने यूवाओ की जिन्द की ब सर अब्दुलकलामाजाद की यह 5 बातें यूवाओ को हमेशा सुभा उतने के तुरंद बाद अपने आपसे जरूर कहनी चाहिए दोस्तों सुभा उतने के तुरंद बाद आपको खुद से यह जरूर कहना चाहिए कि I am the best, no one can defeat me, मैं सबसे अच्छा हूँ और मुझे कोई नहीं हरा सकता, ऐसा डेली कहने से आपके सबकॉंसेस माइन में यह बात बैर जाएगी और आप एक नई एनरजी के साथ हमेशा काम करेंगे और इस पूरी दुनिया में आपको कोई नहीं हरा सकता, अब आप यह सोचेंगे कि ऐसा कैसे पोसीबल है क्योंकि दुनिया में और भी लोग हैं जो मुझसे कहीं बैतर हैं लेकिन आपको कुछ नहीं करना बस सयम रखना है और I am the best, no one can defeat me बोलना है और इस बात को सबकॉंसेस माइन में इतने अच्छे से बैठा लेना है कि एक दिन आप अवेश्य ही सबसे बैतर बन जाएंगे और विस्वास कीजिए in the entire world no one can defeat you क्योंकि बार बार ये वाकिये अपने मन में दोराने से आपका self-confidence बेहत बढ़ जाएगा और आपकी हर सुबह एक energetic सुबह होगी because your action is totally depend on your thinking अब चलिए दूसरी बात पर गोर करते हैं दूसरी बात जो हर सुबह उठने के बाद आपको अपने आप से कहनी है कि I can do anything मैं कुछ भी कर सकता हूँ क्योंकि हर इंसान का अपनी जिन्दी में एक सपना जरूर होता है जिसे वैप पूरा करना चाहता है लेकिन अपने उपर उजवास ना होने के कारण मैं अपने सपनों को अधूरा ही छोड़ देता है और उन्हें कभी हासिल नहीं कर पाता because of less confidence इसी कारण से आपको डेली सुबह उठकर ये बात कहनी है कि I can do anything मैं सब कुछ कर सकता हूँ इन शब्दों से आपको अपने उपर confidence आना सुरू होगा and then you can achieve what you want to achieve in life और तीसरी बात जो आपको हर सुबह अपने आपसे कहनी है कि The God is always with me भगवान हमेशा मेरे साथ है क्योंकि जब भी किसी व्यक्ति के साथ कोई बुरी घटना घटती है तो वह हमेशा अपने आपको ब्लेम करना शुरू कर देता है और कहता है कि शायद भगवान मेरे साथ नहीं है मेरी किसमत ही खराब है तो आपको कभी ऐसा नहीं कहना है अपने उपर भरोजा बनाये रखिए और भगवान कभी ना कभी आपकी मुद्ध जरूर करेगा सभी का समय आता है और आपका भी जरूर आएगा क्योंकि जब कभी ना कभी आपके साथ बुरा होता है तो उसके विपरीत किसना किसी के साथ अच्छा भी हो रहा होता है तो जो चीज आपके लिए बुरी है वह किसी और के लिए अच्छी सावित होती है तो एक दिन अवश्य ही आपके साथ भी अच्छा होगा पोजिटिव रहिए हमेशा सकारात्माग सोचें और भगवान पर हमेशा विश्वास बनाया रखें और हर सुबह तुरंट उठते ही अपने आपसे कहिए कि दे गोड इस विद मी भगवान हमेशा मेरे साथ है और चोथी बात जो आपको हमेशा सुबह अपने आपसे कहनी है कि I'm the winner मैं एक विजेता हूँ क्योंकि जब कोई व्यक्ति अपनी जिंदगी में जो पाना चाहता है वैं नहीं हासिल कर पाता तो वैं खुद को लूजर और हारा हुआ महसूस करता है आदे से ज़्यादा लोग यही करते हैं वैं खुद को लूजर महसूस करते हैं क्योंकि वे जिन्दगी में वे हजिन नहीं कर पाते जो वे सही में करना चाहते थे क्योंकि वे खुद से यह कभी नहीं कह पाते कि मैं एक विजेता हूँ I am the winner, यह कहकर तो देखिए आप देखेंगे कि automatic ही आपके actions और भी बहतर हो जाएंगे और आप अपने लक्षे को पाने के लिए जीत और मेनद कर जाएंगे अब आप एक loser की तरह नहीं, एक winner की तरह action भी लेंगे और सोचेंगे भी आएए अब पांचवे और आखरी मूलमंतर की बात करते हैं जो आपको daily सुबह उटकर बोलना है वह है कि आज मेरा दिन है और मैं कुछ भी करके इस दिन को अपना दिन बना लूँगा अब तो जो हुआ सो हुआ लेकिन अब वह होगा जो मैं चाहूँआ ऐसे ही positive thoughts के साथ आपको अपना दिन सुरू करना है क्योंकि इचली गलतियों के बारे में पस्तावा कर अब कोई फायदा नहीं है आपको हमेशा सकरात्मक सोच रखनी है और आगे के बारे में सोचना है और हर दिन को अपनी जिन्दगी का सबसे बहतर दिन बनाना है यदि आज भी आपने वही किया जो आप रोज करते आए हैं तो आपको उसका परिणाम भी वही मिलेगा जो हमेशा मिलता आया है आपकी success इस बात पर depend करती है कि आप काम में कितने मेहनत करते हैं तो हर सुभा उटकर आपको यह 5 मूलमंत बोलने है मैं सबसे अच्छा हूँ और मुझे कोई नहीं अरा सकता I am the best and no one can defeat me मैं कुछ भी कर सकता हूँ I can do anything भगवान हमेशा मेरे साथ है The God is always with me मैं एक विजेता हूँ I am the winner और आज का दिन मेरा दिन है It's my day धन्यवाद